narendra modi के बयान पर राजनीति गर्मा चुकी है और छत्तीसगढ़ में इसका असर देखने को मिल रहा है। कांग्रेस के राज्यसभा सांसद राजीव शुक्ला ने मोदी के बयान को लेकर भाजपा की नीयत पर सवाल उठाया है और साथ ही भाजपा और प्रधानमंत्री मोदी के ऊपर जमकर निशाना साधा है। दरअसल प्रधानमंत्री मोदी ने एक जनसभा को संबोधित करते हुए बयान दिया था, जिसमें उन्होंने बताया कि देश के पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह अपने बयान में कहते थे कि देश के संसाधनों पर पहला हक मुसलमान का है, जिसके बाद से ही इस बयान को लेकर कांग्रेस लगातार भाजपा को निशाने पर ले रही है और प्रधानमंत्री के ऊपर जमकर हमला बोल रही है। इसी कड़ी में आज रायपुर के राजीव भवन में राज्यसभा सांसद राजीव शुक्ला ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर बताया कि भाजपा केवल झूठ फैलाने का काम करती है।
अगर आप जो है कांग्रेस पार्टी का घोषणा पत्र देखें तो उसमें कहीं भी जिक्र तक नहीं है मुस्लिम तुष्टिकरण या हिंदू मुसलमान शब्द तक नहीं है। लेकिन हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री जी कल वहाँ पे बोले कि कांग्रेस जो है ये कर रही है, उन्होंने इसका मुद्दा उठाया बिल्कुल, जबकि कहीं घोषणा पत्र में जिक्र ही नहीं है। और दूसरी जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये है कि, कि महिलाओं का की संपत्ति, उनके जेवर और उनका जो है ये लिया जाएगा, ये कहीं जिक्र ही नहीं है। मतलब जो घोषणा पत्र में है नहीं हमारे, उसको भी भाजपा का अगर शीर्ष नेतृत्व, भाजपा के नेता जो उसकी गलत बयानी करके उसको पेश कर रहे हैं, बिल्कुल कहीं कोई जिक्र तक नहीं है, तो इसकी मैं कड़े शब्दों में निंदा करता हूँ। सबके सामने वो घोषणा पत्र है जिसको हम लोग जो है मैनिफेस्टो बोलते हैं, एकदम स्पष्ट है। कांग्रेस की बातों का कहीं कोई जिक्र ही नहीं। कांग्रेस की सरकार को यहाँ से साठ साल इस देश में कांग्रेस की सरकार रही, सत्तर साल रही, कभी उन्होंने किसी का कोई लिया, किसी महिला का कोई जेवर लिया, किसी के लिया, सबको सुविधाएं दी, इस देश को बनाया। आज जो कुछ देश में है ये सब जो है जवाहरलाल नेहरू, इंदिरा गांधी, लाल बहादुर शास्त्री, पीवी नरसिम्हा राव, मनमोहन सिंह जी, और मैं अटल जी का भी नाम लूंगा, अटल बिहारी वाजपेयी का। इनको शर्म आती है अटल बिहारी वाजपेयी का नाम लेने, ये अटल बिहारी वाजपेयी को अपना नहीं मानते, लेकिन मैं कहता हूँ उनके ज़माने में भी काम हुआ, सड़कों का काम बहुत अच्छा हुआ था। तो मैं कहता हूँ इन सब प्रधानमंत्रियों का योगदान है।
ऐसे ही खबरों को देखने के लिए जुड़े रहें Swarmayi Times के साथ। मैं था आपके साथ नारायण पांडे। हमारे चैनल को Subscribe करें और वीडियो को लाइक करें।